I am sure आप भी अपने घर पे कुर्सी, चमच, कांटा, जारू, पोचा इस्तमाल करते हैं पर कभी आपने सोचा है कि यार इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं चलो आगे टाइम नी वेस करते हैं और मैं आपको जल्दी से इस इंट्रिस्टिंग वीटियो में बताती हूँ कि इन शब्दों को इंग्लिश में क्या बोला जाता है पहले हम स्टार्ट करते हैं क्लोथ से मोजा, सॉक्स चपल, स्लिपर जूते, शूज गद्दा, मैट्रिस कंबल, ब्लांकिट चादर, बेडशीट तक्किया, पिल्लो सोने का थैला, स्लीपिंग बैग मच्चरदानी, मस्कीटो, नेट अब चलते हैं फरनिचर पे कुरसी, चैर किताबों की अलमारी, बुक केस मेच, डेस्क बिस्तर, बेड अगर आपको ये विडियो इंट्रिस्टिंग लग रही है प्लीज सब्सक्राइब करिए इंग्लिश और मोर्वित आई शानी के ओ और अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ ज़रूर शेर करो मेरा चैनल डाइनिंग टेबल, खाने की मेज खाने की कुरसी अब हमारे घर में काफी अप्लाइंसे होते हैं पर क्या हमें पता है कि उनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं जिसमें ब्रेट सिखती है टोस्टर कॉफी बनाने वाला कॉफी मेकर चाई की केतली टी केटल चावल का कुकर राइस कुकर नमी हुमिडिफायर हवा शोधक एर प्योरिफायर अब देखते हैं किचन वेर बढ़तन युटेंसिल चाकू नाइफ चमच स्पून कांटा फोक तस्तरी प्लेट कटोरी बोल कांच ग्लास मठक पॉट रोटी पकाने का तव ग्रिडल बेलन रोलिंग पिन कडाई वॉक काटने का बोड कटिंग बोड नापने वाला कप मेजरिंग कप जलनी स्ट्रेनर पिसाई यंत्र ग्रेटर कैन खोलने वाला कैन ओपनर बोटल खोलने वाला बोडल ओपनर रसोई की कैंची किचिन सिजर्स डिश तॉलिया डिश टाल सिंक चलनी सिंक स्ट्रेनर कच्रे का डबबा ट्रैश कैन तैबंद एप्रिन आई होप गाईज अब सीख रहे हैं कि हाउसोल आइटम्स को इंग्लिश में क्या बोलते हैं चलनोट कंटिन्यू करते हैं आगे और देखते हैं कि प्लास्टिक हाउसोल आइटम्स को इंग्लिश में क्या बोला जाता है पानी की बॉटल, बॉटर, बॉटल प्लास्टिक के कप, प्लास्टिक कप्स I hope guys आपको वीडियो इंक्रिस्टिक लग रही है और आप सीख रहे हैं कि हाउसोल आइटम्स को इंग्लिश में क्या बोलते हैं तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि स्टील हाउसोल आइटम्स को इंग्लिश में क्या बोला जाता है चिम्टा, टॉंग Serving spoon को English में भी serving spoon बोलते है बड़ा चमच होता है उसको बोलते है serving spoon तलने की कड़ाई, frying pan sauce pan को भी English में बोलते है sauce pan भूनने के लिए कड़ाई को बोलते है roasting pan अब देखते है tools and supplies हतोड़ा, hammer पेजकस, screw driver चिम्टा, plier पाना, wrench नापने का फिता, tape measure आरी, saw कील, nail तुलिका, paint brush काम करने की दस्ताने, work, gloves सुरक्षा चश में, safety, goggles बिजली की पट्टी, पार, strip अब देखते हैं cleaning household items जाडू, broom कुडा उठाने वाला, dust pan पोचा, mop बाल्टी, bucket फाई का कपड़ा, cleaning, cloth मगग, मग बर्तनों का साबुन, dish, soap कच्रे का बैग, trash, bag कागजी तॉल्या, paper, tals सौचाल्या साफ करने का brush, toilet, brush सौचाल्या में जो paper होता है, toilet, paper हवा ताजा करने वाला, air, freshener आप लोगों ने भी अपने घरों में काफी decor लगाया होगा पर क्या आपको पता है कि उनको English में क्या बोला जाता है चलिए, आज सीखते हैं कि उनको भी English में क्या-क्या बोलते है मैंने काफी लोगों से सुना है कि वो VASE को वेस बोलते है ये बहुत गलत है, इसका सही pronunciation है अब गाइस देखते हैं, emergency and medical items को क्या बोलते है प्रात्मिक चिकट्सा किट को बोलते हैं, first aid kit दवाई, medicine पट्टी, bandage सरन रोखने वाला दबा, antiseptic चिपकने वाला टेप, adhesive tape हैंड सानिटाइजर को, sanitizer ही बोलते हैं सास लेने वाला, inhaler आंखों में डालने की बून्दे को बोलते हैं, eye drops खासी की दवाई, cough syrup not cough, cough syrup सुई, syringe कैंची, scissors we say a pair of scissors can you please pass me the scissors, ये बिल्कुल गलाता है बोलते क्या है, hi, could you please pass me the pair of scissors तो I hope आप सारी वीडियो में समझे की हर household item को English में क्या बोलते है तो प्लीज आप comment section में लिखे की आज आपने कौन-कौन से वर्ट सीखे any two words लिख दीजिए comment section में कि मुझे भी पता चले कि आपको ये वीडियो beneficial रही है या रही